जय हिंद, जय भारत दोस्तों, मैं आपका दोस्त अजीत फौजी सुंगरपुरिया। आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Om sports academy Tosham. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, आप कोई भी रिक्रूटमेंट रैली में जाते हैं, चाहे वो एआरओ के द्वारा की जाती हो या सेंटर के द्वारा, तो आपको जो है ना वो डॉक्यूमेंट, जो ये ज़रूरी डॉक्यूमेंट है, ये बनवा कर लेकर जाने हैं भर्ती में। आजकल जो चल रहा है यही डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं ज़्यादातर। अभी सबसे पहले बात करते हैं कोविड नाइन्टीन जो फ्री सर्टिफिकेट बनता आपका सरकारी हॉस्पिटल से, आपको लगभग 24 घंटे में आपको रिपोर्ट मिल जाती है। सरकारी हॉस्पिटल से बनवा कर लेकर जाएं, क्योंकि हर भर्ती में 48 से ज़्यादा ही घंटे की रिपोर्ट मांगी जाती है, 48 तो कम से कम है। तो इसलिए भाई दोस्तों, सरकारी हॉस्पिटल से अपना कोविड नाइन्टीन का फ्री सर्टिफिकेट रिपोर्ट बनवा कर ले जाएं। उसके अंदर आपका जो है ना लाइसेंस नंबर होना बहुत ज़रूरी है, ये रिपोर्ट किसने तैयार की उसका लाइसेंस नंबर होता है। उसके बाद बात करते हैं जो आपका स्क्रीनशॉट ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, जो आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है किसी भी भर्ती का, अगर आपने एआरओ के अंदर भर्ती देख रहे हो तो आपको पता ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। तो जो भी आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है उसका जो फार्म है वो आपको लेकर जाना है। उसके बाद जो एडमिट कार्ड आता है और एडमिट कार्ड के साथ में एफिडेविट आता है, वो सभी आपने तैयार करवाने हैं नोटरी के द्वारा। उसके अलावा एक सर्टिफिकेट आजकल चल रहा है, नो रिस्क सर्टिफिकेट, वो नो रिस्क सर्टिफिकेट है वो भी आपको तैयार करवाना, उसमें पेरेंट्स के और सरपंच वगैरह के साइन करवा कर ले जा सकते हो या नोटरी से भी बनवा सकते हो, नहीं तो खुद के साइन और पेरेंट्स के साइन होने पर भी चलेगा। अगला बात करते हैं जो willing certificate for the enrolment duly signed by the parents guardians या counter sign by the village sarpanch panchayat president candidate below the eighteen years of age. जो भी लड़के 18 साल से नीचे हैं वो लड़के क्या है एफिडेविट बनवा कर लेकर जाएं। उसके ऊपर जो है ना वो सरपंच के साइन भी चल जाएंगे, आपके जो माता पिता हैं उनके साइन भी चलेंगे, काउंटर साइन वगैरह। तो इस टाइप से आप जो भी एक सर्टिफिकेट बनवा कर लेकर जाएं, जो भर्ती देखने का सर्टिफिकेट होता है वो 18 साल से नीचे के लड़कों के लिए है। उसके अलावा एक सेल्फ एफिडेविट भी देना पड़ रहा है आजकल, तो वो भी बनवा कर लेकर जाएं, जो 18 साल से ऊपर ही क्यों ना हो। तो एक एफिडेविट तैयार करवा रहे हैं सेल्फ का। उसके बाद बात करते हैं अगर relation certificate issued by the record office, जो अगर रिलेशन के बच्चे हैं जिनके भाई या फादर वगैरह जो फौज में हैं या एक्स सर्विसमैन हैं, तो वो भी लड़के अपना रिलेशन सर्टिफिकेट लेकर जाएं।
आपके जो ऑल ओरिजिनल एजुकेशन सर्टिफिकेट, जो भी आपकी मार्कशीट हैं, चाहे वो एट की है, टेन की है, ट्वेल्व की है, बीए की है, जो भी आपके पास में एजुकेशन का सर्टिफिकेट है जिसके ऊपर आप भर्ती देख रहे हो, तो वो ओरिजिनल साथ पक्का लेकर जाएं। उसके अलावा इन सभी डॉक्यूमेंट की आप फोटोकॉपी ज़रूर रखें, आठ आठ दस दस। उसके बाद बात करते हैं आईडी के बारे में। तो आईडी का जो है आधार कार्ड आपका आजकल कंपलसरी है, आधार कार्ड होना चाहिए। अगर किसी के पास में पैन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, उसके अलावा आपके ये जो आईडी में आता है आपकी बैंक पासबुक वगैरह है, अगर हैं तो ठीक है, नहीं तो आधार कार्ड होना बहुत ज़रूरी है, बाद में भी दे सकते हो। उसके बाद बात करते हैं नेटिविटी सर्टिफिकेट, यानी कि ये आपका डोमिसाइल है, रिहायशी प्रमाण पत्र। ये आप कहाँ से संबंध रखते हैं, कौन सा जिला, तहसील, तालुका से, तो उसके लिए आपका जो डोमिसाइल होना बहुत ज़रूरी है। मूल निवास प्रमाण पत्र बोलते हैं इसको। उसके बाद आप कास्ट सर्टिफिकेट, तो भाई कास्ट सर्टिफिकेट जो है ना, जो एससी है, बीसी है, बीसी ए, बी जो भी हैं, उन सबको तो तहसीलदार इशू करता है, जो आपका एरिया का जो तहसीलदार है। उसके अलावा जो भी बच्चे हैं जो जनरल कास्ट से ताल्लुकात रखते हैं, तो वो भी अपना बनवा सकते हैं भाई। ये ये नहीं कि उनके लिए नहीं बनेगा, ये ऐसा किसी ने नहीं बोला है, उसके लिए आप बनवा सकते हो। उसके ऊपर तहसीलदार वगैरह, एसडीएम वगैरह के साइन होने चाहिए आपके, ठीक है। तो वो बुक सेलर के पास मिल जाता है आपका कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र। उसके बाद अगर एनसीसी सर्टिफिकेट है आपके पास में, कोई भी ए बी सी जो भी है, ए के पाँच नंबर मिलते हैं, बी के दस नंबर और सी है तो आपका टेस्ट माफ होता है जीडी के अंदर और ट्रेडमैन के अंदर, और आपके टेक्निकल और क्लर्क के अंदर पंद्रह पंद्रह नंबर जुड़ते हैं सी के लिए, ठीक है दोस्तों। एनसीसी के सर्टिफिकेट जो जिसके पास भी हैं लगाएं अपना भर्ती में पक्का। उसके बाद 2008 रूल के मुताबिक अनमेरिड सर्टिफिकेट की बहुत ज़रूरत है। ये अविवाहित प्रमाण पत्र बोलते हैं और ये नोटरी के द्वारा बनता है। जो भी मेरे भाई कैंडिडेट हैं, चाहे वो शादीशुदा ही क्यों ना हो, लेकिन वो अनमेरिड सर्टिफिकेट देना पड़ेगा उनको भर्ती में कि मैं अभी तक अविवाहित हूँ। और इसके लिए है ना नोटरी के साइन करवाना बहुत ज़रूरी है। माता पिता के साइन होंगे, कैंडिडेट के साइन होंगे। ये एक एफिडेविट टाइप होता है, ये अविवाहित प्रमाण पत्र नोटरी से बनवाएं। उसके बाद जो करेक्टर है वो आपके दो करेक्टर बनते हैं, एक सरपंच के द्वारा, विलेज सरपंच के द्वारा और एक स्कूल के द्वारा। तो जो भी मेरे भाई हैं अपना दो करेक्टर पक्का बनवा लें, एक स्कूल का और एक ग्राम पंचायत का, और ये छः महीने के लिए वैलिड होता है भाई करेक्टर है। उसके बाद पुलिस वेरिफिकेशन, ये भी छः महीने के लिए वैलिड होती है। और ये जो है ना आजकल ऑनलाइन बनने लगी, नहीं तो पहले आपके जो ज़िला का जो एसपी होता है, सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस, वहाँ से बनती थी, तो आजकल ये ऑनलाइन भी चलान कट के बन जाती है। तो जो भी मेरे भाई हैं पुलिस वेरिफिकेशन, पुलिस रिपोर्ट पक्का लेकर जाएं भर्ती में।
ये छः महीने के लिए वैलिड होती है। उसके बाद आजकल हरियाणा में तो फैमिली आईडी चल रहा है, औरों का तो स्टेटों का पता नहीं, लेकिन जो भी मेरे भाई हैं फैमिली डिटेल ज़रूर बनवाएं, फैमिली आईडी के साथ लगा दें, उसके में आधार कार्ड भी वो अपना राशन कार्ड भी लगा सकते हैं, दूसरी स्टेट के हैं तो अपनी फैमिली आईडी ज़रूर बनवाएं। फैमिली आईडी में आपके जो परिवार का पूरा विवरण होता है, आपके माँ बाप भाई बहन जिसका भी आपके साथ रिलेशन, उनका आधार नंबर क्या है और आपका उनका जो मोबाइल नंबर क्या है, तो इस प्रकार से पूरी फैमिली डिटेल होती है, उनकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह क्या है सभी उनके, तो इस प्रकार फैमिली डिटेल ज़रूर बनवाएं। उसके बाद जो स्कूल छोड़ने का प्रमाण पत्र होता है, आप कहाँ तक पढ़े हो, कौन से स्कूल में पढ़े हो, वो पक्का लेकर जाएं। जो भी मेरे भाई जो युवा साथी हैं जिन्होंने ओपन से किया हुआ है, तो आज भर्ती में भी यहाँ पर हुआ हरियाणा में जो चरखी दादरी आर ओ की भर्ती थी, तीन सौ चार सौ लड़कों को निकाल दिया, उन्होंने ओपन से दसवीं की हुई थी। तो जो मेरे भाई ओपन से अगर दसवीं करते हैं तो नाइन्थ पास का ज़रूर बनवाएं, और अगर बारहवीं से आप भर्ती देख रहे हो क्लर्क वगैरह की तो ग्यारहवीं पास का ज़रूर बनवाएं। तो कहने का मतलब यही है कि ओपन से अगर आपने किया हुआ है तो पिछली क्लास का रिकॉर्ड ज़रूर रखें साथ में। उसके बाद तीस पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनवा लें। जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होते हैं उनके अंदर आपके दोनों कान दोनों आँख विजुअल होना चाहिए, साइड पोज चश्मा या कैप नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से आप भर्ती में इस प्रकार से सारे डॉक्यूमेंट बनवा सकते हैं दोस्तों। और भर्ती देखें, अच्छी तैयारी करें, बेस्ट ऑफ लक। अगर आपको कोचिंग की ज़रूरत है तो हमारे पास फिजिकल के लिए, टेस्ट के लिए और गेम के लिए आप हमारे पास आ सकते हैं। हमारी एकेडमी हरियाणा के अंदर भिवानी ज़िला के तहसील तोशाम में है। तो नेट के ऊपर भी आप देख सकते हैं, गूगल मैप के ऊपर भी देख सकते हो। तो धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें।